Hello everyone, welcome back to my seat in NEET YouTube channel. तो हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग twelfth NCERT biology, twelfth NCERT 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 जो बुक होती है उसकी जो फर्स्ट यूनिट है, फर्स्ट यूनिट रिप्रोडक्शन वाली जो यूनिट है, रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। और सेकेंड चैप्टर जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, sexual reproduction in flowering plant, जो हम लोग कर रहे हैं और कहाँ तक कर चुके हैं ये देखिए। पॉलिनेशन, पॉलिनेशन में self pollination ऑटोगैमी बोलते हैं, क्रॉस पॉलिनेशन में जीनोगैमी और एलोगैमी आता है। और पॉलिनेशन में ये देखिए, क्रॉस पॉलिनेशन में तो क्रॉस पॉलिनेशन को दो पार्ट में डिवाइड किया गया, एबायोटिक एजेंट और बायोटिक। एबायोटिक में क्या आएगा, एनिमोफिली, विंड के द्वारा अगर पॉलिनेशन होगा तो एनिमोफिली कहेंगे और वाटर के द्वारा पॉलिनेशन होगा तो हाइड्रोफिली कहेंगे। तो इतना हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं बायोटिक एजेंट, जो बायोटिक एजेंसी होती है जो पॉलिनेशन करती है, तो उसमें कौन-कौन से आते हैं एनिमल्स। ये देखिए, जैसे बायोटिक एजेंसी में आएगी कैंथ्रोफिली बीटल्स के द्वारा, फालिनोफिली और मिलेटोफिली और साइकोफिली। हाँ, तो आपको इसमें इम्पॉर्टेंट है क्वेश्चन सभी पूछे गए हैं एंट्रेंस एग्जाम में कि मलाइकोफिली जो पॉलिनेशन होता है वो किसके थ्रू होता है, स्नेल्स के थ्रू। अगर स्नेल्स के थ्रू होगा पॉलिनेशन तो मलाइकोफिली कहेंगे, और अगर बर्ड्स के थ्रू पॉलिनेशन होता है तो उसको कहेंगे ऑर्निथोफिली। ऑर्निथो मीन्स चिड़िया, तो ऑर्निथोलॉजी बोलते नहीं है कि अगर बर्ड्स की स्टडी को क्या कहते हैं, ऑर्निथोलॉजी, तो ऑर्निथोफिली, फिली मीन्स पॉलिनेशन। ये देख लीजिए चीरोपेट्रोफिली बर्ड्स, चमगादड़ जो होता है, अगर चमगादड़ के थ्रू क्या होगा पॉलिनेशन तो उसको चिरेप्ट्रोफिली बोलते हैं। और मार्मेक्टोफिली आंट्स। तो ये चारों आप लोग क्वेश्चन पूछे गए हैं, ये ज़रूर याद करिएगा। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि क्या biotic agent animals of pollination. तो ये देखिए, एक आपको फिगर भी दिखा देते हैं कि पॉलिनेशन क्या चीज़ है। काफ़ी बार मैंने बताया भी है और वीडियो को रिवाइज करिए, इसकी पूरी सीरीज वीडियो प्लेलिस्ट में क्रिएट कर दी जाएगी, सभी वीडियो आपको रिवाइज करने हैं। तो इम्पॉर्टेंट है चैप्टर भी, और क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछे जाते हैं, कोई भी एंट्रेंस एग्जाम हो जहाँ पे बायोलॉजी के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ऐसा नहीं होगा कि ये चैप्टर छोड़ के क्वेश्चन पूछा जाए, हंड्रेड परसेंट इस चैप्टर से क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। तो जैसे देखिए, ये देखिए पॉलन फ्रॉम स्टेमेन्स। पॉलन क्या होता है, pollens from stamen stick to the pollinators. जो पॉलिनेटर्स होते हैं, जैसे ये देखिए कीट है कोई भी, ये पॉलिनेटर्स है, इसकी बॉडी में कलेक्ट हो जाता है नेक्टर्स, नेक्टर्स या पॉलन। ये देखिए स्टेमन है, स्टेमन में क्या आता है, एक बार तो क्वेश्चन यही पूछा जाता है कि स्टेमन में एंथर और फिलामेंट्स आते हैं। तो ये देखिए ये आपका क्या है, स्टिग्मा है। तो स्टिग्मा स्टाइल एंड ओवरी होती है। तो ये देखिए इसमें pollen with pollen grain, pollen with pollen grains, pollen grains क्या होते हैं, इस पे, इसके बॉडी पे या इसके पैर पे कहीं पे भी जो ये पॉलिनेटर्स होते हैं चिपक जाएगा। मान लीजिए एक फ्लावर्स पे बैठा और फ्लावर्स पे इसके पैर पे या इसके बॉडी पे पॉलन चिपक गया, फिर उसके बाद यहाँ से उड़ा और दूसरे फूल पे आके बैठा। अब दूसरे फ्लावर्स पे आके बैठेगा तो इसके फ्लावर्स में स्टिग्मा होती है, पिस्टिल होता है, पिस्टिल में स्टिग्मा स्टाइल एंड ओवरी होती है। तो इसके स्टिग्मा लैंडिंग प्लेटफार्म होता है, किसका, किसका होता है, ये देखिए पॉलन ग्रेन का। तो पॉलन ग्रेन इसके स्टिग्मा पे आएगा, pollen from the pollinators body is deposit on the stigma to complete pollination. इसी क्रिया को क्या कहते हैं, पॉलिनेशन कहते हैं। स्टिग्मा पर पॉलन ग्रेन का आना उसी को कहना होता है पॉलिनेशन। अब पॉलिनेशन, अब आपका पॉलन ग्रेन जो है ये किसी के थ्रू आ सकता है, या एनिमल्स के थ्रू आ सकता है, या आपका विंड के थ्रू आ सकता है, या आपका वाटर के थ्रू आ सकता है। तो यही सब मैंने तो बताया था। अब विंड और वाटर पढ़ा चुका हूँ, अब एनिमल्स वाला पढ़ा रहा हूँ। तो ये देखिए इसके नीचे सब चीज़ दिया गया है। ये देखिए पूरी आप NCERT खोल के बैठिए, NCERT को रीड करिए, 100% आपके कंप्लीट सभी क्वेश्चन सॉल्व होंगे। जैसे देखिए बायोटिक एजेंट, एजेंट कौन-कौन से होते हैं, animals biotic agent of pollination. Animals के थ्रू जो पॉलिनेशन होता है, ज़्यादातर फ्लावरिंग प्लांट जानवरों का इस्तेमाल करते हैं पॉलिनेटिंग एजेंट की तरह। उदाहरण जैसे देखिए बीज, मधुमक्खी हो गया, ज़्यादातर किसके द्वारा, एनिमल्स की अगर बात करेंगे तो ज़्यादातर पॉलिनेशन क्वेश्चन पूछा गया है कि एनिमल्स में सबसे अधिक पॉलिनेशन किसके थ्रू होता है मोस्टली, तो सबसे अधिक कॉमनली मोस्टली मधुमक्खी बीज के थ्रू होता है। तितलियां बटरफ्लाई भी करती हैं पॉलिनेशन, मक्खियां, फ्लाइज, बीटल्स, वास्प, चींटियां, आंट्स, मॉथ्स और चिड़िया, सनबर्ड्स और हमिंग बर्ड्स। एक बार क्वेश्चन ये भी पूछा गया था कि सबसे छोटी पक्षी का नाम क्या होता है, हमिंग बर्ड्स। और फिर चमगादड़ बैट्स के थ्रू भी होता है। कुछ प्राइमेट्स होते हैं जैसे लीमर्स हो गया, एर्बोरियल, एर्बोरियल, एर्बोरियल मीन्स जो पेड़ पे रहते हैं। Tree dwelling, rodents, reptiles, reptiles में जिगो लिजार्ड और गार्डन लिजार्ड दिया गया है और आदि। ये सभी क्या होते हैं, ये सभी बायोटिक एजेंट होते हैं, एनिमल्स होते हैं जो पॉलिनेशन करते हैं। मैंने अभी दिखाया था कैसे पॉलिनेशन होता ही है। पॉलिनेशन इंसेक्ट के द्वारा अगर होता है तो उसको Entomophily कहेंगे। ये देखिए पर्टिकुलरली मधुमक्खी से, तो ज़्यादातर मधुमक्खी से ही होता है पॉलिनेटर इंसेक्ट के द्वारा। अगर क्वेश्चन ऐसे डायरेक्ट पूछता है कि इंसेक्ट के द्वारा अगर पॉलिनेशन हो रहा है तो इस, उस घटना, उस क्रिया को क्या कहेंगे, तो Entomophily. एंटमो मीन्स इंसेक्ट होता है, फिली मीन्स पॉलिनेशन होता है। तो ये सब चीज़ें हम लोग अच्छे से देख लेंगे और क्वेश्चन जब सॉल्व करेंगे ना तब सब क्वेश्चन आपको दिखेंगे। चलिए कुछ फीचर्स ऑफ इंसेक्ट पॉलिनेशन के देख लेते हैं कि इंसेक्ट के जो प-, ये देखिए feature of insect pollination flowers, flowers में इंसेक्ट के द्वारा अगर पॉलिनेशन होगा तो उसके कुछ फीचर्स होंगे ना। तो फीचर्स ये देखिए, ये बड़े कलरफुल, अगर पॉलिनेशन किसके थ्रू होता है, वाटर के थ्रू, विंड के थ्रू होता है, तो कलरफुल और सुगंध तो उनका काम नहीं है, क्योंकि अट्रैक्ट करना होता है ना। तो मान लीजिए इंसेक्ट को अट्रैक्ट अगर करना होगा तो ये बड़े कलरफुल, कलरफुल होने चाहिए, तभी तो अट्रैक्ट करेंगे। खुशबूदार होना चाहिए, ओडोर्स होना चाहिए, खुशबूदार और ज़्यादा नेक्टर वाले होने होते हैं। तो ये चीज़ हो गया। नेक्टर और पोलन ग्रेन पॉलिनेशन के लिए फ्लोरल रिवार्ड है। कोई भी मान लीजिए एक अभी NCERT अगर आप पढ़े होंगे तो पता होगा, और नहीं पढ़े होंगे तो अभी पता चल जाएगा। नेक्टर्स और पोलन ग्रेन को रिवार्ड्स के रूप में भी दिया जाता है। मान लीजिए कोई फ्लावर्स है, कोई फ्लावर्स है, अब इसको कोई भी इंसेक्ट है, इसको पॉलिनेट अगर करेगा तो ये फ्लावर्स क्या करता है, इसको रिवार्ड्स देता है, मतलब उपहार देता है नेक्टर के फॉर्म में और पोलन ग्रेन के फॉर्म में। ये देखिए जब फूल छोटे होते हैं, होते हैं वो इन्फ्लोरेसेंस बनाते हैं ताकि वो दिख सकें। मान लीजिए इंसेक्ट पॉलिनेशन करना है तो छोटे-छोटे फूल होंगे तो वो मिलके इन्फ्लोरेसेंस बना लेंगे ताकि आसानी से दिख सके। जो फ्लावर्स, ये देखिए जो फ्लावर्स, ये क्या कह रहा है, जो फ्लावर्स फ्लाइज मक्खी बीटल्स द्वारा पॉलिनेट होते हैं, सिक्रेट करते हैं फाउल ओडोर्स इन जानवरों को आकर्षित करने के लिए। सही बात है। पॉलन ग्रेन्स ज़्यादातर स्टिकी होते हैं। पॉलन ग्रेन किस में स्टिकी होते हैं, इंसेक्ट पॉलिनेशन में जो पॉलन ग्रेन होता है वो ज़्यादातर स्टिकी होता है। स्टिकी रहेगा तभी तो उसके बॉडी पे चिपकेगा, स्टिकी मीन्स चिपकना। जब जानवर इन एंथर्स के कंटेक्ट में आते हैं, एंथर्स में क्या होता है, पॉलन ग्रेन होते हैं। जब जानवर इन एंथर्स के कंटेक्ट में आते हैं उनकी बॉडी के ऊपर पॉलन ग्रेन्स की कोटिंग हो जाती है। जब ये स्टिग्मा के कंटेक्ट में आते हैं तो पॉलिनेशन होता है। मैंने अभी बताया था शुरू में ही, तो ऐसे ही पॉलिनेशन होता है। कुछ पौधे, कुछ पौधे सुरक्षित स्थान प्रदान करते हैं फ्लोरल रिवार्ड्स के तौर पर। मान लीजिए कुछ पौधे जो होते हैं, जैसे कोई इंसेक्ट है, कोई पक्षी है, वहाँ आके क्या किया, पॉलिनेट किया, तो उसको क्या प्रोवाइड करेंगे, उसको प्लेस प्रोवाइड करेंगे कि वो अपना ले एग, मतलब वो अपना आसानी से अंडा वहाँ दे सके। तो ये रिवार्ड के रूप में कुछ पौधे सुरक्षित स्थान प्रदान करते हैं फ्लोरल रिवार्ड के तौर पर अंडे देने के लिए। तो ये भी चीज़ है। उदाहरण देख लीजिए, उदाहरण भी दिया गया है ये रिवार्ड्स वाला। उदाहरण एमार्फोफैलस, एमार्फोफैलस एक प्लांट है, ये सबसे लंबा फूल होता है, सिक्स फीट का। क्वेश्चन पूछा गया सबसे लंबा ला, लार्जेस्ट, लॉन्गेस्ट और लार्जेस्ट, एक, एक बार लार्जेस्ट भी पूछा गया है, एक बार लॉन्गेस्ट भी पूछा गया है। जैसे लार्जेस्ट फ्लावर पूछता है तो रिफ्लेशिया, और टॉलेस्ट फ्लावर पूछता है तो एमार्फोफैलस, जो सिक्स फीट का होता है। तो आप नोट भी कर सकते हैं, इससे चलिए नोट करा देते हैं। L A R G E S T largest, largest flower पूछता है तो आप क्या लगाएंगे, लार्जेस्ट फ्लावर तो रिफ्लेशिया लगाएंगे। रिफ्लेशिया एक प्र, एक प्रकार का, एक टाइप का फ्लावर ही है। R E F L E C I A Rafflesia. और लार्जेस्ट के स्थान पे अगर आपको लॉन्गेस्ट कर दिया गया, टॉलेस्ट कर दिया गया, T A L S T, T A L E S T, tallest flower, tallest flower, tallest flower क्या हो जाएगा? एमार्फोफाइलस। जो ये देखिए दिया गया है एमार्फोफाइलस, जो सबसे लंबा फूल होता है सिक्स फीट का, तो ये लिख सकते हैं आप। अब ये देखिए इसमें दिया गया है मॉथ्स। मॉथ्स एक प्रकार का क्या है, कीट सी है कि एक स्पीसीज और प्लांट एक्का, प्लांट एक्का और मॉथ्स एक दोनों इस, ये एक स्पीसीज कभी भी अपनी लाइफ साइकिल पूरी नहीं कर पाते एक दूसरे के बिना। तो ये चीज़ है, मॉथ्स जो कीट है और प्लांट यक्का प्लांट है, ये दोनों साथ इनकी लाइफ साइकिल एक दूसरे के बिना नहीं हो चल सकती, क्योंकि मॉथ अपने अंडे ओवरी की लोक्यूल में देता है और फूल मॉथ से पॉलिनेट होता है। ये देखिए मॉथ्स जो होता है वो अपने अंडे जो होता है या फ्लावर्स की, प्लांट की यक्का की जो फ्लावर्स है उसकी ओवरी की लोक्यूल्स में मॉथ अपने अंडे दे देता है और इसको पॉलिनेट कर देता है इस प्लांट को। तो स्पेशल है ना होता है। जैसे बीज डेवलप होना शुरू करता है और मॉथ के लार्वा एग से बाहर आ जाते हैं, तो उनका भी काम हो जाता है और उनका भी फ्लावर्स का भी और मॉथ्स इंसेक्ट का भी। कई इंसेक्ट पॉलन या नेक्टर को यूज करते हैं बिना पॉलिनेशन के। ये पॉलन, पॉलन या नेक्टर रोबर्स कहलाते हैं या पॉलन रोबर्स कहलाएंगे। रोबर्स मीन चोरी करना या नेक्टर रोबर्स। मान लीजिए कोई पक्षी है वो आ, क्या किया, ये पॉलन तो ले लिया, नेक्टर को, को ले लिया, लेकिन फ्लावर्स को पॉलिनेट नहीं किया, तो उसी को पॉलन और नेक्टर रोबर्स कहलाते हैं। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है ऐसे। चलिए Outbreeding device देखते हैं। Outbreeding device क्या है? Outbreeding device इंपॉर्टेंट है। Outbreeding device क्या चीज़ है? Outbreeding device क्या करती है ना, ये क्रॉस पॉलिनेशन को तो बढ़ावा देती है, लेकिन self pollination को ये सप्रेस कर देती है, ऑटोगैमी को रोकती है। self pollination हुआ, फिर ऑटोगैमी हुआ, इसको रोकने की क्रिया। और Outbreeding device क्या करती है? क्रॉस पॉलिनेशन को बढ़ावा देती है। क्रॉस पॉलिनेशन को कैसे बढ़ावा देती है और self pollination या ऑटोगैमी को कैसे रोकती है, यही इसमें Outbreeding device में हमको देखना है। अगर चलिए तो हम लोग देखते हैं कैसे क्या चीज़ इसमें दिया गया है। Outbreeding device को पढ़ने के पहले एक इसका डिफिनीशन आप अच्छे से देख सकते हैं। फ्लावरिंग प्लांट, ये देखिए कोई भी फ्लावरिंग प्लांट, फ्लावरिंग प्लांट कौन से होते हैं? Angiospermic plant. Flowering plant have developed many device to discourage, discourage means रोकना, self pollination को रोकने की, रोकना एंड टू इनकरेज और बढ़ावा देना किसके? क्रॉस पॉलिनेशन को। इस क्रिया को Outbreeding device कहते हैं। अच्छे से देख लीजिए, फ्लावरिंग प्लांट में Outbreeding device जो टेक्निक होती है, इसके थ्रू क्रॉस पॉलिनेशन को बढ़ावा देना और क्या किसको डिस्करेज करना, क्रॉस पॉलिनेशन को बढ़ावा देना और self pollination, self pollination या फिर या फिर ऑटोगैमी को डिक्रीज करना, यही Outbreeding device की टेक्निक होती है। जैसे देखिए Outbreeding device क्या चीज़ होती है। Outbreeding device जो होती है ज़्यादातर फ्लावरिंग पौधे हर्माफ्रोडाइट फ्लावर पैदा करते हैं जो self pollination करता है। लगातार self pollination से इनब्रीडिंग डिप्रेशन होने लगता है। देख लीजिए, अगर लगातार आप लगातार self pollination हो रहा तभी तो self pollination को रोकती है ये डिवाइस। अगर लगातार आप self pollination ऑटोगैमी हो रहा है तो इनब्रीडिंग डिप्रेशन हो जाता है। इनब्रीडिंग डिप्रेशन क्या है? अब इनब्रीडिंग डिप्रेशन ये चीज़ होती है, इसमें इनब्रीडिंग डिप्रेशन क्या होता है, इसमें इनब्रीडिंग डिप्रेशन में आपका रिड्यूज हो जाता है बायोलॉजिकल फिटनेस, बायोलॉजिकल फिटनेस हो गया, सर्वाइविंग, सर्वाइविंग रेट हो जाता है, availability to surviving rate decrease हो जाती है, प्रोडक्टिविटी मान ले सकते हैं आप कि ऐसे कर सकते हैं ना कि इसमें आए, इसमें आपका क्या सेल्फ पॉलिने इनब्रीडिंग डिप्रेशन में जो प्रोडक्टिव, प्रोडक्टिविटी होती है या अवेलेबिलिटी ऑफ लाइफ स्पान की वो कम हो जाती है। तो self pollination को अवॉइड करने के लिए ये देख लीजिए, यही टेक्निक अब आ गई। self pollination को अवॉइड करने के लिए और क्रॉस पॉलिनेशन को इंकरेज मीन्स बढ़ावा देने के लिए, करने के लिए पौधे में कुछ डिवाइस फिट की जाती है। अब वो डिवाइस हमको बताना है कौन कौन सी डिवाइस इसमें ऑटो Outbreeding device के अंतर्गत आते हैं। तो फर्स्ट पे देख लीजिए avoiding synchronization, second arrangement of anther stigma and different position, anther का और स्टिग्मा का डिफरेंट पोजीशन होना, और सेल्फ इनकम्पेटिबिलिटी, और चौथा आपका यहीं पे नोट कर सकते हैं कि फोर्थ नंबर पे आपका Unisexuality आता है, uni S E X U A L I T Y, unisexuality. तो ये चार डिवाइस हैं जो कि आपको self pollination को डिक्रीज करते हैं, ख़त्म करते हैं और क्रॉस पॉलिनेशन को बढ़ावा करते हैं। जैसे देखिए इसमें फर्स्ट पे क्या दिया गया है, अवॉइडिंग सिंक्रोनाइजेशन। अब इसमें सिंक्रोनाइजेशन क्या होता है, यही चीज़ है कि सिंक्रोनाइजेशन क्या होता है। तो इसमें देखिए कुछ स्पीसीज में पोलन रिलीज और स्टिग्मा रिसेप्टिविटी में सिंक्रोनाइजेशन नहीं होता है। मान लीजिए पोलन रिलीज हुआ, पोलन रिलीज हुआ तो ये चीज़ है, ये देखिए पोलन रिलीज हुआ, पोलन रिलीज होने के बाद क्या होता है, पोलन रिलीज, ये मान लीजिए आपका स्टिग्मा है, यहीं पे आपका पोलन ग्रेन आएगा, पोलन ग्रेन इस पे आएगा तो species pollen release on stigma receptivity synchronization नहीं होता, मतलब ये जो स्टिग्मा है ना ये एक्सेप्ट करने की अभी इसका कैपेबिलिटी नहीं है। तो वही चीज़ हो गया स्टिग्मा, ये देखिए आगे लिखा गया है, या तो पोलन स्टिग्मा के रिसेप्टिव होने से पहले रिलीज हो होता है या स्टिग्मा पहले रिसेप्टिव होता है तब पोलन रिलीज होता है। ये बचाती है ऑटोगैमी को। तो ये चीज़ हो गया। जैसे मान लीजिए एक प्लांट है और उसमें, उसमें मेल फीमेल पार्ट है और मेल फ्लावर्स है। अब दोनों में स्टिग्मा स्टाइल जो स्टिग्मा होती है और रिसेप्टिव अभी नहीं हो तभी पोलन रिलीज हो जाए। सेकंड में arrangement of anther stigma and different position is को किसको बचाता है, ऑटोगैमी को। तो वही चीज़ है, स्टिग्मा और एंथर अभी क्या पोजीशन सही से नहीं है। नेक्स्ट सेल्फ इनकम्पेटिबिलिटी। अब सेल्फ इनकम्पेटिबिलिटी क्या हो चीज़ होती है, वही जेनेटिक मैकेनिज्म होती है ना। सेल्फ मीन्स क्या हो गया, सेल्फ मीन्स होता है खुद के लिए, और इनकम्पेटिबिलिटी मतलब होता है मिसमैच हो जाना। Mismatch, M I S miss M A T C H mismatch हो जाना, तो वही चीज़ हो खुद के मिसमैच होना। तो इसमें खुद का मिसमैच क्या होता है, जेनेटिक मैकेनिज्म का, वही स्टिग्मा स्टाइल और पोलन ट्यूब जो उसमें आएगा एंथर से। तो यही चीज़ अभी चलिए सब कुछ इसमें कंप्लीट करते हैं। ये एक जेनेटिक मैकेनिज्म होती है जो self pollen, self pollen means same फूल या दूसरा फूल उसी प्लांट का। ये देखिए सेम फूल, एक, एक ही फूल रहे एक प्लांट का, या दूस सेम फूल या दूसरा फूल सेम प्लांट का, आ, को फर्टिलाइजेशन से बचाता है और पॉलन जर्मिनेशन या पॉलन ट्यूब की ग्रोथ को पिस्टिल में रोकता है। तो यही चीज़ क्रिया पूरी इसमें सेल्फ इनकम्पेटिबिलिटी में अच्छे से चलिए इसको हम समझाते हैं। सेल्फ इनकम्पेटिबिलिटी में क्या होता है, pollen will not germinate on genetically similar individual promote out crossing. जैसे ये देखिए स्टिग्मा, ये क्या चीज़ हो गया, इस स्टिग्मा हो गया, स्टिग्मा स्टाइल एंड ओवरी, ये पिस्टिल है पूरा, ये आपका पिस्टिल है। अब आपका क्या चीज़ हो जाएगा, ओवरी में क्या रहता है, यही चीज़ तो मैंने एक बार बताया था कि ओवरी में क्या रहेगा, ओ, ये पूरा ओवरी है, ओवरी में आपका प्लेसेंटा रहेगा, प्लेसेंटा में क्या रहेगा, प्लेसेंटा हो गया, फिर उसके बाद ओव्यूल लगे रहेंगे, ओव्यूल में एम्ब्रियो सैक बन जाएगा, एम्ब्रियो सैक में एग अपरेटस हो जाएगा, एग अपरेटस में चलाजा एंड माइक्रोपाइलर एंड और पोलर न्यूक्लियाई दो होते हैं, तो ये सब क्रिया चलती है। तो ये देखिए pollen S two S four S three S two, यहाँ देखिए यहाँ पॉलन ग्रेन जर्मिनेट नहीं कर पा रहा है, आओ तो यही चीज़ हो गई ना। तो यही सब चीज़ इसमें हम लोग देखेंगे। चलिए अभी आगे अच्छे से हम लोग इसको देखते हैं, किसको, पॉलन सेल्फ इनकम्पेटिबिलिटी को। सेल्फ इनकम्पेटिबिलिटी का मतलब क्या है, जैसे देखिए ये फ्लावर्स में तो पिस्टिल होता है, तो ये चीज़ कहानी यही चीज़ दर्शा रही है कि जैसे एक फ्लावर्स में जो स्टिग्मा होता है, एक फ्लावर्स में जो ये स्टिग्मा होता है, अपने फ्लावर से, अपने फ्लावर से आए हुए पॉलन ग्रेन को अपने ऊपर जर्मिनेट नहीं करने देता। यही होती है, क्या होती है, पॉलन पिस्टिल सेल्फ इनकम्पेटिबिलिटी होती है। तो Outbreeding device ये देख लीजिए, ये भी एक आप समझ लीजिए कि इसमें समझे रहेंगे तो क्वेश्चन सॉल्व होंगे। Outbreeding device क्या होती है, रीजन फॉर क्रॉस पॉलिनेशन को बढ़ावा देती है, और ये देखिए contrivance for cross pollination, cross pollination को स्थिर बनाए रखती है। ये देखिए unisexuality declinity, unisexuality in unisexual flower cross pollination is inevitable. जैसे पपाया, पपाया प्लांट क्या होता है, यूनिसेक्सुअलिटी शो करता है। यूनिसेक्सुअलिटी फ्लावर जो होते हैं क्रॉस पॉलिनेशन को इनविटेबल, इनविटेबल करते हैं। सेल्फ स्टेरिलिटी, सेल्फ इनकम्पेटिबिलिटी, ये देखिए सेल्फ स्टेरिलिटी बोलिए या self incompatibility. In some plant, कुछ प्लांट में ये flower can not be fertilize by its own pollen grain, खुद की पॉलन ग्रेन से और खुद के फ्लावर्स को फर्टिलाइज नहीं होगा due to some genetic reason, कुछ जेनेटिक रीजन की वजह से, इसी को कहते हैं सेल्फ इनकम्पेटिबिलिटी। ये देखिए डीचोगैमी, डीचोगैमी देख लीजिए, डायरेक्ट टर्म भी पूछा जा सकता है कि डीचोगैमी क्या होता है, तो डीचोगैमी पता रहेगा तो गलत नहीं होगा। डीचोगैमी का मीन्स होता है when the stamens and stigma carpel mature at different time. Stigma और ये देखिए स्टिग्मा और जो कार्पेल होते हैं ना मैच्योर होते हैं लेकिन डिफरेंट टाइम पे, नॉन सिंक्रोनाइजेशन उसी को बोलते हैं। नॉन सिंक्रोनाइजेशन स्टिग्मा और जो स्टिग्मा और स्टेमेंस जो होते हैं, स्टेमेंस, स्टेमेंस और स्टिग्मा जो होते हैं ये एक समय पे नहीं डेवलप होते हैं। नेक्स्ट फिजिकल बैरियर, कुछ फिजिकल बैरियर भी हो सकते हैं जो Outbreeding device में आते हैं। When some form of physical barrier makes self pollination impossible, others called herkogamy, उसी को कहते हैं। ये क्लैट्रोफिस एक क्या होता है, प्लांट होता है, Cleithropsis. Next heteromorphism, in some plant flowers bears very long style and stigma and they short stamen. Short stamen में स्टिग्मा और स्टाइल जो होते हैं वो क्या हो जाएं, वेरी लॉन्ग हो जाएं, तो ये चीज़ हो जाएगा। नेक्स्ट में देख लीजिए, ये भी क्वेश्चन खूब पूछा जाता है कि growth of pollen tube in hollow style. Hollow style जो होती है ना उसी में तो ग्रोथ करती है। जैसे ये देखिए, ये मान लीजिए आपका क्या है, ये एक, ये आपका क्या हो गया, ये आपका हो गया स्टिग्मा, स्टिग्मा हो गया। अब स्टिग्मा में यहाँ पॉलन ग्रेन आपका आएगा तो पॉलन ग्रेन जर्मिनेट होगा। इंटाइन और एक्जाइन पार्ट होता है तो इंटाइन वाला पार्ट, इंटाइन वाला पार्ट अंदर वाला इंटाइन वाला पार्ट ही पॉलन ट्यूब बनाता है। अब ये पॉलन ट्यूब आपका स्टाइल हॉलो, हॉलो स्टाइल के थ्रू आके कहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे आके फिर यहाँ पे क्या रहेगा, अब यहीं पे तो सब खेल चलेगा, यहीं पे क्या चलेगा, ओवरी, ये पूरा ओवरी है। अब ओवरी के अंदर क्या होता है, प्लेसेंटा होता है। अब प्लेसेंटा में ओव्यूल आपका होगा, ओव्यूल, ओव्यूल के बनाएगा, एम्ब्रियो सैक पूरा बनाएगा, ये एम्ब्रियो सैक आपका हो गया। अब एम्ब्रियो सैक में आपका चलाजल एंड होता है, चलाजल एंड होता है और कौन सा एंड होता है, एक चलाजल एंड होता है, ये एक आपका माइक्रोपाइलर एंड होता है। माइक्रोपाइलर एंड पे क्या होता है और चलाजल एंड पे क्या होता है, ये देखिए, जैसे आप मान लीजिए माइक्रोपाइलर एंड, ये माइक्रोपाइलर एंड हो गया, ये आपका दो सेल होती है और एक आपका एक सेल एक ऊपर होता है। और आपका जो चलाजल एंड होता है यहाँ पे एंटीपोडल सेल पाई जाती है, तीन एंटीपोडल, एक दो तीन एंटीपोडल सेल पाई जाती है। और फिलीफॉर्म अपरेटस भी यहीं पे होता है। कहाँ पे, किस एंड पे होता है, माइक्रोपाइलर एंड पे। अब क्वेश्चन पूछता है कि फिलीफॉर्म अपरेटस का काम क्या होता है। फिलीफॉर्म अपरेटस जो होता है ये ये गाइडेंस प्रोवाइड करता है पॉलन ट्यूब को। ये देखिए पॉलन ट्यूब, जो ये पॉलन ट्यूब आता है ना, तो इसमें पॉलन ट्यूब में पॉलन ग्रेन होता है, दो मेल गैमीट होते हैं, दो मेल गैमीट होंगे, ये आके फ्यूज करेगा। अगर इसको एक एग सेल को फ्यूज करेगा तो सिंगैमी बोलेंगे, और यही दूसरा आपका सेंट्रल सेल, यहाँ पे दो सेंट्रल, एक क्या होती है, कितनी सेंट्रल, एक सेंट्रल सेल होती है, एक सेंट्रल सेल में दो पोलर न्यूक्लियाई, तो पोलर न्यूक्लियाई से भी फ्यूज करता है, जिसमें प्राइमरी इंडोस्पर्म न्यूक्लियस बनते हैं। अभी सब आगे चलिए देखते हैं। तो ये देखिए पॉलन ट्यूब इंटर थ्रू किसके द्वारा, अगर क्वेश्चन पूछता है कि पॉलन ट्यूब अगर इंटर करता है चलाजा इंड के थ्रू, चलाजा एंड के थ्रू एंटीपोडल सेल्स जो होती हैं तीन, वहाँ से इंटर करता है तो उसको क्या कहेंगे, चलाजोगैमी बोलते हैं। क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा गया है कि जो पॉलन ट्यूब इंटर करेगा चलाजल एंड से तो उसको क्या कहेंगे, चलाजोगैमी। अगर इंटेगुमेंट के थ्रू करेगा तो मीजोगैमी बोलते हैं। अगर इंटेगुमेंट के थ्रू पॉलन ट्यूब इंटर करता है किसमें, एम्ब्रियो सैक में, तो मीजोगैमी बोलते हैं। और अगर माइक्रोपाइल एंड के थ्रू करेगा तो पोरोगैमी कहेंगे। ये तीनों क्वेश्चन पूछे गए हैं, चलाजोगैमी, चलाजोगैमी और आपका मीजोगैमी और पोरोगैमी। तो चलाजोगैमी तो याद रहता है, चलाजा एंड से करते हैं। इंटीगुमेंट्री यही याद कर लीजिए, इंटीगुमेंट्री के थ्रू अगर करते हैं तो मीजोगैमी कहते हैं। और माइक्रोपाइल एंड से अगर एंट्री करता है पॉलन ट्यूब तो उसको क्या कहेंगे, पोरोगैमी बोलते हैं। Entry of pollen tube into the embryo sac, ये देखिए entry of pollen tube into the embryo sac, वही चीज़ मैं जो बताया था, ये चीज़ आप देख लीजिए, पूरा एम्ब्रियो सैक बनाया गया है और एम्ब्रियो सैक में एंटीपोडल सेल, ये देखिए चलाजल इंड है, C H A L A Z A L chalazal end है, और ये माइक्रोपाइलर इंड है, ये यम आप लिख लीजिए micropylar end, M I C R O micro, P Y P Y L A R micropylar E N D micropylar end है। अब इसमें देख लीजिए ये जो चलाजल एंड है इसमें एंटीपोडल सेल होती है। क्वेश्चन पूछ सकता है कि एंटीपोडल सेल कितनी होती हैं, तो ये तो हैप्लॉइड होती है और नंबर कितना होता है, तीन होता है। अब पोलर न्यूक्लियाई, कितनी पोलर न्यूक्लियाई होती हैं, दो पोलर न्यूक्लियाई होती है और एक सेकेंडरी मेल gametes होता है जिसको आप सेंट्रल सेल बोल सकते हैं। ये देखिए ये फिलीफॉर्म अपरेटस माइक्रोपाइलर एंड की तरह फिलीफॉर्म अपरेटस होता है और दो सिनर्जिड सेल, एक सिनर्जिड सेल ये है, एक सिनर्जिड सेल ये है, दो सिनर्जिड सेल होती हैं। कितनी सिनर्जिड सेल होती हैं, दो सिनर्जिड सेल होती है। तो और एक आपका एग सेल होता है, ये चीज़ दिया गया है। एग किस में चेंज होता है, जाइगोट बनाता है फ्यूज करके। सेकेंडरी मेल गैमीट एक होती है, सेकेंडरी मेल gametes. चलिए देखते हैं, ये आपको बताते हैं कि अगर first male gamete, first male gamete अगर एग के साथ फ्यूज करेगा, ये एग के साथ जो मेल gametes आपका आएगा किससे, पॉलन ट्यूब के थ्रू, तो वो अगर आपका यहाँ से एंट्री किया और पर फ्यूज किया जाके एग के थ्रू, तो ये देखिए ये फर्स्ट मेल गैमीट फ्यूज करेगा एक के थ्रू तो जाइगोट बनाएगा और उसको बोलेंगे क्या, सिंगैमी बोलते हैं। और अगर दो पोलन ट्यूब, दो पोलन ग्रेन आएंगे ना, तो एक मेल गैमीट, सेकेंडरी जो मेल गैमीट होता है, अगर वो फ्यूज करता है आपका किससे, पोल two polar nuclei central cell से टू पोलर न्यूक्लियाई से फ्यूज करता है तो उसको primary endosperm nucleus, primary endosperm nuclear बनेगा। तो प्राइमरी इंडोस्पर्म जो न्यूक्लियस बनता है आपका, उसी को तो बोलते हैं, क्या बोलते हैं, ट्रिपल फ्यूजन बोलते हैं। ये देखिए ट्रिपल फ्यूजन बोलते हैं। और दीज टू, ये स्टेज जो दीज टू घटना इवेंट्स जो होता है, एक सिंगैमी, एक ये वाला, इसको पूरा सिंगैमी बोलते हैं, और ये ये वाला जो इसे ट्रिपल फ्यूजन बनता है, इस दोनों घटना को डबल फर्टिलाइजेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, डबल फर्टिलाइजेशन। तो यही चीज़ तो मैंने बताया था कि डबल फर्टिलाइजेशन उसी को बोलते हैं, दोनों घटना को मिला के। तो ये चीज़ हो जाएगा, आप ये अच्छे से देख सकते हैं। प्राइमरी इंडो प्राइम ये ट्रिपल ट्रिप्लॉइड प्राइमरी इंडोस्पर्म न्यूक्लियस। तो बाद में जब इंडोस्पर्म बन जाता है ना, तो इंडोस्पर्म बाद में यही इंडोस्पर्म क्या होता है, फूड के रूप में खा लिया जाता है, फूड के रूप में इंडोस्पर्म ही तो खाते हैं। तो ये देखिए डबल फर्टिलाइजेशन में फर्टिलाइजेशन जो सिंगैमी फर्स्ट पे होता है उसी को फर्टिलाइजेशन बोलते हैं। फर्स्ट घटना ये हो गई और सेकंड घटना ट्रिपल फ्यूजन ये हो गया, ये ट्रिपल फ्यूजन हुआ है। फिर दोनों घटना मिला के ये, ये क्या हो जाएगा, डबल फर्टिलाइजेशन हो जाएगा। और डबल फर्टिलाइजेशन किस साइंटिस्ट ने दिया था, ये लिखा है नोवास्चिन, एक साइंटिस्ट थे, इन्हीं ने दिया था। और ये भी क्वेश्चन पूछता है कि जब पॉलन ट्यूब जो पॉलन ट्यूब इंटर करता है तो ये किस में इंटर करता है, सिनर्जिड सेल में इंटर करता है या फिर एग में इंटर करता है। तो सिनर्जिड सेल में इंटर करता है, तभी तो सिनर्जिड सेल यहाँ फट जाती है और नष्ट हो जाती है। तो सिनर्जिड सेल में ही एंट्री करता है, मारता है पॉलन ट्यूब। तो पॉलन ग्रेन वहाँ दो पॉलन ग्रेन होते हैं, वहाँ पे दोनों को छोड़ता है। पॉलन पिस्टिल इंटरेक्शन देख लीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट है। पॉलन पिस्टिल इंटरेक्शन क्या होता है, it is the interaction of pollen grain with sporophytic tissue, मतलब स्टिग्मा पर पॉलन ग्रेन का स्टिग्मा पर आना पॉलन पिस्टिल इंटरेक्शन कहलाता है। Pollen means pollen grain, pistil interaction मतलब पॉलन स्टिग्मा, जो पिस्टिल होता है इसमें तीन चीज़ होते हैं, स्टिग्मा, स्टाइल एंड ओवरी। तो स्टिग्मा पर पॉलन का आना ही पॉलन पिस्टिल इंटरेक्शन होता है। ये देखिए ये क्या चीज़ है, ये आपका स्टिग्मा है, स्टिग्मा पे ये पॉलन ग्रेन आपका आएगा। तो it begins with pollination and end with fertilization, क्रिया यहीं सब समाप्त होगी। All the events from the deposition of pollen grain, ये देख लीजिए ऑन स्टिग्मा पे to the entry of pollen tube. अब यही जब पॉलन ग्रेन क्या करता है, पॉलन ग्रेन इंटाइन एक्जाइन जो ऊपरी लेयर होती है वो फटेगी। अब मान लीजिए पॉलन ग्रेन क्या होता है, पॉलन ग्रेन ऐसे आप बना लीजिए, pollen grain pollen grain pollen grain बना लीजिए। अब ये जनरेटिव सेल, इसमें एक जनरेटिव सेल होती है, एक जनरेटिव सेल होती है और एक ट्यूब न्यूक्लियस होता है, ट्यूब न्यूक्लियस होता है। पॉलन ग्रेन बाई न्यूक्लिएटेड होती है ना, पॉलन ग्रेन जो होती है वो बाई न्यूक्लिएटेड होती है, ये चीज़ जान लीजिएगा, बाई न्यूक्लिएटेड यानी U C L E A T D, binucleated होती है। तो ये क्या करती है, ये इंटाइन पार्ट फटेगा, फिर ये पॉलन ट्यूब बना के ऐसे पॉलन ट्यूब बनाएगा, फिर यहाँ से आएगा तो पॉलन ट्यूब के मेल gametes को लेके आती है। मेल gametes क्या पॉलन ग्रेन ही होते हैं। Entry of pollen tube in the ovule, ये देखिए सिनर्जिस्ट पार्ट में एंट्री करेगा, are the referred as pollen pistil interaction. Pollination does not guarantee, pollination does not guarantee the transfer of right type of pollen, often wrong type also land on stigma हो सकता है। ये देखिए ये एम्ब्रियोसैक है, एम्ब्रियोसैक में antipodal cells, polar nuclei, egg cell और सिनर्जिड्स, ये सभी चीज़ एम्ब्रियोसैक में ही आते हैं। तो ये पूरा हो जाएगा आपका। और प्रोडक्ट ये देखिए फोर्थ वाला दिया गया है, प्रोडक्शन ऑफ unisexual फ्लावर्स। अगर मेल और फीमेल फ्लावर उपस्थित होते हैं एक ही पौधे में तो उसको मोनोसियस बोलते हैं, जैसे कैस्टर और मेज, ये मोनोसियस प्लांट का एग्जाम्पल रट लीजिए। कोकोनट भी होता है, ये बचाता है ऑटोगैमी। अभी काफ़ी चीज़, यही चीज़ यहीं पे काफ़ी चीज़ आप लोग एकदम पूरा क्लियर कर लीजिए, क्योंकि काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा जाता है और क्वेश्चन ये समझिए कि निकलते नहीं हैं। ये देख लीजिए क्वेश्चन कह रहा है अगर मेल और फीमेल, अगर मेल और फीमेल, चलिए जूम करते हैं और एकदम अच्छे से यहाँ क्लियर करते हैं। अगर मेल और फीमेल फ्लावर उपस्थित होते हैं एक ही पौधे में, मान लीजिए ऐसे आप बना लीजिए, यहाँ देखिए ये हो गया, ये हो गया मेल, ये मेल फ्लावर्स हो गया, और इसी प्लांट पे फिर इसी प्लांट पे फीमेल्स फ्लावर बना लीजिए। अब क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो मोनोसियस प्लांट होता है, मोनोसियस, ये देखिए मोनोसियस दिया गया है, मोनोसियस प्लांट जो होता है ये ऑटोगैमी को रोक सकता है, सही बात है, ये ऑटोगैमी, ऑटोगैमी, ऑटोगैमी को रोक सकता है, रोक सकता है, रोक सकता है। क्वेश्चन पूछा गया कि ऑटोगैमी को मोनोसियस प्लांट रोक सकता है कि नहीं, तो रोक सकता है, बट लेकिन ये जिटनोगैमी को नहीं रोक सकता, लेकिन ये जिटनोगैमी, जिटनोगैमी को नहीं रोक सकता। ये चीज़ आप लिख सकते हैं कि जिटनोगैमी, मैंने वीडियो में बताया था कि जिटनोगैमी, तो geitonogamy G E G E T G E T N I O, geitonogamy, G E T, एकदम अच्छे से लिख लीजिए, एकदम स्पेलिंग लिखे रहेंगे तो गलत नहीं होगा, तो गलत भी नहीं होना चाहिए क्योंकि स्पेलिंग भी महत्वपूर्ण होता है। तो जी ई ऐसे लिख लीजिए, G E T G E I G E I G E I T O N O, geitonogamy. Geitonogamy क्या होता है? Geitonogamy transfer of pollen grain from anther to the stigma.
स्टिग्मा पॉलन ग्रेन का एंथर से स्टिग्मा पे ट्रांसफ़र होना, आ, लेकिन क्या रहेगा, सेम प्लांट होना चाहिए, सेम प्लांट लेकिन फ्लावर जो होता है वो डिफरेंट होना चाहिए। एक फ्लावर्स ये हो गया, एक फ्लावर्स हो गया, लेकिन प्लांट सेम होना चाहिए। तो क्या होता है, ये जो मोनोसियस प्लांट होता है, मैंने बताया था कि मोनोसियस प्लांट जो होते हैं ये किसको, मोनोसियस प्लांट जो होता है ऑटोगैमी को रोक सकता है बट जिटनोगैमी को नहीं रोक सकता। और जो डाइसियस प्लांट होते हैं जिसपे एक प्लांट ये हो गया, एक पे मेल पार्ट हो गया और एक प्लांट ये हो गया, ये इस पे फीमेल पार्ट हो गया, और ये unisexual प्लांट होते हैं, ये बोथ, ये ऑटोगैमी और जिटनोगैमी दोनों को unisexual प्लांट जो होते हैं, ये ऑटोगैमी हो गया, ऑटोगैमी हो गया या फिर जिटनोगैमी हो गया, ये क्या करेंगे, दोनों को रोक देंगे। लेकिन जो मोनोसियस प्लांट होता है वो ऑटोगैमी को रोक सकता है बट जिटनोगैमी को नहीं रोक सकता। ये चीज़ आप अच्छे से देख लीजिएगा। ये देखिए पॉलन पिस्टिल इंटरेक्शन, चलिए देख लेते हैं। इसमें दिया भी गया, आपको समझा भी दिया है कि पॉलन पिस्टिल इंटरेक्शन होता क्या है। ये एक डायनेमिक प्रोसेस है जिसमें प्रमोशन या इनहिबिशन ऑफ पॉलन के बाद पॉलन रिकग्निशन होता है। यह इंटरेक्शन होता है केमिकल कंपोनेंट के द्वारा जो उनके द्वारा प्रोड्यूस किए जाते हैं, तभी तो पॉलन ट्यूब इंटर करता है तीन जगह, कभी चलाजोगैमी कभी पोरोगैमी, क्योंकि केमिकल सेक्रेट होता है ना, उसको अट्रैक्ट करता है, उसी के थ्रू वो एक इंटर करता है एम्ब्रियोसैक में। अगर पॉलन कंपेटिबल है, अगर पॉलन कंपेटिबल है सही तरीके का, पिस्टिल उसे ग्रहण करता है और पोस्ट पोलिनेशन इवेंट को प्रमोट करता है। तो सही बात है, वही चीज़ सब कहानी दी गई है यहाँ पे, ये देख सकते हैं आप। ये इंटर कर रहा पॉलन ट्यूब, यहाँ से पॉलन, पॉलन ट्यूब में दो पोलन न्यूक्लियर, दो क्या होते हैं, male gamete होते हैं, एंटीपोडल सेल होती है, पोलन न्यूक्लियाई, एक सेल सिनर्जिड। तो ये चीज़ सेवन सेल एट न्यूक्लियस होते हैं। तो ये चीज़ हो गया, पॉलन ग्रेन किसी एक जर्म पोर के द्वारा जर्मिनेट होता है स्टिग्मा पर पॉलन ट्यूब को प्रोड्यूस करने के लिए। तो मैंने बताया था कि ये मान लीजिए, चलिए अभी दिखाते हैं आपको, ये देखिए, यही अभी नीचे फिगर दिखा देंगे। पॉलन ग्रेन्स ये हो गया किसी एक जर्म पोर, यहाँ पे जर्म पोर होता है ना, तभी तो ये जो इक्जाइन पार्ट होता है, इक्जाइन होता है, मैंने अच्छे से बताया। ये सब वीडियो देखेंगे एकदम क्लियर होगा यार कि पॉलन ग्रेन क्या होती है। एक्जाइन होता है, इंटाइन होता है, इंटाइन्स जो फटेगी और फिर वो पॉलन ग्रेन जर्म पोर के थ्रू निकलेगी बाहर। और स्टिग्मा, स्टिग्मा पर पॉलन ट्यूब को प्रोड्यूस करने के लिए पॉलन ग्रेन के कंटेक्ट कंटेंट, ये देखिए, चलिए आपको दिखाते हैं। ये देखिए, जैसे ये पॉलन ग्रेन है, पॉलन ग्रेन क्या हो गया, ये पूरा है पॉलन ग्रेन बाइन्यूक्लिएटेड होता है और इसमें एक ट्यूब सेल होती है और एक जनरेटिव न्यूक्लियस होता है। तो ये चीज़ करती है। अब ये देखिए पॉलन ग्रेन जो है ये आपका फटेगा और ये पॉलन ट्यूब आपको बनाएगा। पॉलन ट्यूब में दो देख लीजिए आपका ये male gametes होते हैं, टू न्यूक्लिया इस टू स्पर्म न्यूक्लियाई इसमें होगा Sperm nuclei are responsible for double fertilization का यही रिस्पॉन्सिबल होता है। और ये देखिए, ये आपका दो क्या होता है, male गैमीट और एक ट्यूब न्यूक्लियस होता है। ट्यूब न्यूक्लियस गाइड करता है growth of pollen tube forward ovary की तरफ जब जाएगा तो उसको गाइड प्रोवाइड करता है, बाद में नष्ट हो जाती है ये। ये देखिए ट्यूब न्यूक्लियस डिजनरेट हो जाती है, नष्ट हो जाती है आफ्टर पॉलन ट्यूब जब रीच पहुंच जाता है ओवरी की, ओवरी में तो ये नष्ट हो जाती है। कौन सी? ट्यूब न्यूक्लियस। ये सब क्वेश्चन पूछे गए हैं। जर्मिनेशन ऑफ पॉलन, ये देख लीजिए कैसे जर्मिनेशन होगा। पॉलन ट्यूब में जाते हैं, ये देखिए मैंने ये जो आपको ये लाइन दिखाई थी ये वाली, ये देखिए फॉर पॉलन ट्यूब को प्रोड्यूस, ये चीज़ प्रोड्यूस करने के लिए पॉलन ग्रेन के कंटेंट, देखिए ये चीज़ यहीं से आप पढ़ सकते हैं कि पॉलन ट्यूब को प्रोड्यूस करने के लिए पॉलन ग्रेन के कंटेंट, कंटेंट पॉलन ट्यूब में जाते हैं और पॉलन ट्यूब ग्रो करती है तथा स्टिग्मा और स्टाइल से होते हुए ओवरी तक पहुंचती है। अगर पॉलन इनकम्पैटिबल गलत तरीके का है तो पिस्टिल रिजेक्ट करता है पॉलन को पॉलन जर्मिनेशन से स्टिग्मा पे। ये पॉलन ट्यूब की ग्रोथ को स्टाइल में जाने से रोकता है। वही पॉलन पिस्टिल वाला मैंने जो बताया था, इनकम्पैटिबल जब होता है। कुछ पौधों में pollen grain two cell condition पर एक वेजिटेटिव सेल और एक जनरेटिव सेल जड़ सेट जाते हैं और इस तरीके के प्लांट्स में जनरेटिव सेल जो होती है डिवाइड होती है और बनाती है दो male गैमेट। क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सी सेल डिवाइड करती है, तो जनरेटिव सेल ही डिवाइड करती है, वेजिटेटिव सेल नहीं डिवाइड करती। जनरेटिव सेल डिवाइड करके दो male gametes बनाती है और पॉलन ट्यूब की ग्रोथ के समय जो स्टिग्मा से होते हुए जाती है। तो ये देखिए, ये आपको देख लीजिए कई पौधे में पॉलन ग्रेन, पॉलन ग्रेन जो होती हैं तीन सेल कंडीशन में झड़ जाते हैं। पॉलन ट्यूब दो male gametes को कैरी करती है। पॉलन ट्यूब जो होती है दो male gametes को कैरी करती है। शुरुआत में पॉलन ट्यूब ओवरी तक पहुंच जाती है और ओव्यूल में इंटर करती है माइक्रोपाइल के द्वारा और फिर इंटर करती है किसी एक सिनर्जिड्स में फिलीफॉर्म अपरेटस के द्वारा। अब ये क्वेश्चन पूछा गया कि फिलीफॉर्म अपरेटस उपस्थित होता है माइक्रोपाइलर पार्ट में, सिनर्जिड्स के साथ वो पॉलन ट्यूब की एंट्री को गाइड करता है। देखिए सिनर्जिड सेल में ही वो एंट्री करेगा पॉलन ट्यूब और गाइड कौन करेगा उसको, ये फिलीफॉर्म अपरेटस। सब क्वेश्चन पूछे गए हैं, ये सभी क्वेश्चन निकलेंगे जब आप अच्छे से पढ़ेंगे। एक बार में नहीं समझ में आ रहा तो दो दो तीन तीन बार ये पढ़िए। एक प्लांट ब्रीडर्स पॉलन पिस्टिल के इंटरेक्शन को मैनिपुलेट कर सकता है इवन इन इनकम्पैटिबल पॉलिनेशन में डिजायर हाइब्रिड को लाने के लिए। तो ये सब कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट वीडियो में हम आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन करेंगे, लेकिन आप वीडियो को शेयर करिए दोस्तों के पास, स्टेटस लगाइए कि और लिंक का शेयर करिए ना, तो आप मज़ा आएगा। जब ज़्यादा बच्चे पढ़ेंगे तभी तो मोटिवेशन मिलता ना, तो फिर मज़ा आता है। तो आप सेल्फिश मत बनिए, आप वीडियो को शेयर भी करिए सभी बच्चों के पास, अपने दोस्तों में, ग्रुप में, कहीं पर भी। तो चैनल को तेज़ी से ग्रो भी कराए और जब ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज आएंगे ना तो फिर मज़ा आएगा, सभी चीज़ आपको कराए जाएंगे। ऐसे ही पूरे चैप्टर ट्वेल्थ पूरी NCERT कराई जाएगी और अलेवेंथ और फिजिक्स केमिस्ट्री भी वीडियो कराए जाएंगे। तो अभी थोड़ा वेट करिए। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे और वीडियो को लाइक ज़रूर किया करिए। Thank.